नमस्कार दोस्तों, मेरे पामिस्ट्री चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज ये Palm आया है 45 इयर्स एक बिजनेसमैन का, और इनका जो काम है वो सर्विस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं है इनके बिजनेस में। और ये जो सर्विस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है वो है बड़े-बड़े इंडस्ट्री में जो बॉयलर रहते हैं उनका मेंटेनेंस का काम करती है। और इस तरीके का काम करने के लिए हम लोग को सन माउंट को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा, क्योंकि इनके गुडविल ही इनकी बिजनेस का मेन कैपिटल होती है। इसलिए गुडविल आती है सन माउंट से, तो सन माउंट को पावरफुल होना और कुछ लकी साइन वगैरह होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। तो शुरू करते हैं इस Palm की एनालिसिस। पहले ही एनालिसिस में हम लोग Palm में अगर कुछ पहले ही नज़र आती है तो मुझे ये नज़र आती है ये थंब। इतनी लंबी और पावरफुल थंब होने के कारण इनकी पर्सनालिटी बहुत ही बेहतरीन रहेगी। ये अगर लोगों को कुछ भी बात बोलेंगे अपने, अपने बारे में, अपने काम के बारे में, अपने बिजनेस के बारे में, लोग उसे ठुकरा नहीं पाएंगे, चाहे वो कितनी भी बड़ी पोस्ट पे बैठा हुआ हो। क्योंकि ये जो काम करते हैं इसे बड़े-बड़े पोस्ट के लोगों के ऊपर जाके उनके, उनसे ऑर्डर निकालना होता है अपने कंपनी के लिए। तो वैसे के लिए ये थंब इनकी बहुत ज़्यादा मदद करती होगी। और लॉजिक पार्ट भी ज़्यादा बड़ी है और यहाँ पे बहुत सारे स्टार साइन है लॉजिक पार्ट में। यहाँ पे हम लोग बाद में भी क्लोजअप देखेंगे। यहाँ पे दो तीन स्टार साइन है। अगर यहाँ पे स्टार बन जाए लॉजिक पार्ट में तो लॉजिक पार्ट और ज़्यादा प-, बढ़ जाती है। स्टार साइन मतलब स्टार हो या ट्राइड, अ, ट्रायंगल साइन हो किसी जगह पे, तो समझ लीजिए कि उस जगह का पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और उस एरिया का जो क्वालिटी है वो आपको बहुत ज़्यादा आप में आ जाती है। तो ये अगर लॉजिक पार्ट में आ जाती है तो ये लॉजिक के त-, साथ-साथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से बात करना जानते हैं। अपने जो काम है, अपने जो सर्विस है, उसे बेहतरीन तरीके से ये आगे वाले सामने वाले इंसान को समझा सकते हैं और उसके ऊपर ही डिपेंड रहते हैं इनके बिजनेस के सक्सेस। और ये बेहतरीन इंडिकेशन है और इनके बिजनेस भी बहुत अच्छी हमें यहाँ से थंब से ही दिख रही है। आगे चल के अगर इंडेक्स फिंगर देखेंगे तो इंडेक्स फिंगर काफ़ी लंबी है और क्रॉक है। क्रॉक होने के कारण और लंबी होने के कारण ज़्यादा सन से देखिए, सन की फिंगर से भी हल्की सी लंबी हमें दिख रही है ये। तो इसके कारण क्या होती है, इनमें लीडरशिप क्वालिटी बेहतरीन रहेगी। बेहतरीन लीडरशिप क्वालिटी के साथ साथ ये क्या करते हैं, ये अपने लोगों को, ये अपने एम्प्लॉय को बहुत बेहतरीन तरीके से लीड भी कर पाते हैं। कभी-कभी ज़िंदगी में बहुत सारे मौके इनके ऐसे आते हैं जहाँ पे ये खुद ही पहल कर लेते हैं काम के लिए। मतलब एक बेहतरीन लीडर वही होती है जो काम की पहल करते हैं, सामने से लीडरशिप देती है। तो उस तरीके का सारे के सारे गुण उनके ज़रूर होंगे। बाकी सारे फिंगर को देखेंगे तो ठीक ठाक है, लेकिन अगर छोटी फिंगर को देखें तो ये बहुत ही ज़्यादा छोटी है।
थोड़ी सी लो सेट है, लेकिन थोड़ी सी लो सेट है इस Palm में, ये छोटी फिंगर बहुत ज़्यादा लो सेट नहीं है। अगर लो सेट को एरिया को हम लोग काट भी दें यहाँ से ऊपर से, फिर भी ये छोटी फिंगर जो है छोटी पड़ जाएगी, सन की थर्ड फैलेंस तक नहीं पहुँचेगी। तीन में कम्युनिकेशन की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है। आ, शायद पुराने लोगों में इतने साल, बहुत साल हो चुके हैं इनके बिजनेस के लिए और बहुत साल ज़रूरी ये बिज़नेस करते होंगे। उसका कारण क्या होगी कि पुराने जो लोग इनके जान पहचान के हैं उनके साथ शायद कम्युनिकेशन के लिए इनको इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन नए इंसान से बातें करना, नए किसी लोगों से बातें करने में ज़रूर इनको झिझकपन ज़रूर होगी। ये इंडिकेशन हमें इनकी छोटी उंगली से मिल रही है। तो अभी हम लोग ओवरऑल एनालिसिस और बाकी एनालिसिस के लिए दूसरे Palm के पिक्चर में जाएंगे, वहाँ पे हम लोग बाकी एनालिसिस करेंगे। तो चलिए एक बार उस तरफ चलते हैं। तो इस पिक्चर को ले लेते हैं। पहले एक एक चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। इनकी अगर स्किन कलर देखेंगे तो देखिए कितनी डार्क है, डार्क है स्किन कलर। और Palm की कलर देखिए, बहुत सारे लोग हमें कमेंट में भी मैसेज करते हैं, बोलते भी है कि अगर किसी का स्किन कलर डार्क है तो इसके Palm कैसे पिंक होंगे, Palm पिंकिश कैसे होगा अगर किसी का स्किन का कलर डार्क है। तो देखिए इनकी स्किन की कलर कैसी है, डार्क है, और इनकी Palm की कलर कैसी है, ऊपर माउंट में ये सारे पिंकिश ग्लो है। तो ऐसे Palm अगर आपको दिखे तो मान लीजिएगा इस Palm में बहुत ज़्यादा पैसे रहते हैं। पिंकिश कलर इसे एक मैग्नेट समझ लीजिएगा जो मनी को खींचता है, मैग्नेट की तरह पैसे को ये खींचता है। अगर ऐसे कलर आप लोगों को किसी Palm में दिखे और लाइन भी बहुत ज़्यादा क्लियर है इनके Palm में, तो पैसे इनके पास बहुत ज़्यादा है। बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल इंसान की ये Palm है। ज़रूर ये बिलियनियर उस तरीके का पैसे वाले लोग हैं और इनकी जो क्वालिटी Palm में है वो हमें क्लियरली बता रही है कि हाँ ये बिलियनियर बिजनेसमैन ज़रूर होंगे। जो हमें थंब में आपकी स्टार साइन की बात कर रहा था वो यहाँ पे आप लोगों को क्लियर दिख जाएगी। देखिए थंब में इस तरीके का अगर स्टार हो तो ऐसे लोग लॉजिक के साथ बहुत बेहतरीन तरीके से बात करते हैं। यहाँ पे एक ऐसे ट्रायंगल फॉर्मेशन भी है, ट्रायंगल भी है, स्टार भी है, तो थंब इनकी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। आगे चल के ये अगर पॉलिटिक्स में जाते हैं तो सक्सेस इनके लिए पक्का है। एमएलए एमपी बनना इनके लिए बाएं हाथ का खेल रहेगा। मैं आपको इस जगह पे ये बताते जा रहा हूँ कि इलेक्शन में ये अगर खड़े होते हैं तो एमएलए एमपी बनना इनके लिए बाएं हाथ का खेल होगा। ये इजीली बन जाएंगे, इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल पावर इस Palm में है। इतनी लंबी थंब, उसमें इंडेक्स फिंगर काफ़ी लंबी, क्रॉक, जुपिटर माउंट भी अच्छी खासी चौड़ाई लेके हुए हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है थंब में ये साइन, ये लाखों में एक इंसान में होती है ऐसे साइन, हर किसी के Palm में ढूंढने मत जाइएगा, मिलेगा नहीं। ऐसे स्टार साइन, ट्रायंगल साइन ऐसे हर एक Palm में मिलेगा नहीं आप लोगों को। बहुत बड़े बड़े लीडर के Palm में शायद मिल जाए, लेकिन जनरल पब्लिक के या जनरल बिजनेसमैन के Palm में आप लोगों को नहीं मिलेगा।
तो अभी हम लोग एक बार इनकी माउंट वगैरह देख लेते हैं, दूसरे Palm में चलते हैं। यहाँ पे हमें उतनी ज़्यादा क्लियरली नहीं मिल रही है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो इनकी मरकरी माउंट कितनी ज़्यादा डेवलप है, देखिए। मरकरी जो फिंगर थी वो तो छोटी थी, लेकिन मरकरी माउंट इनकी काफ़ी बेहतरीन डेवलप है। और यहाँ पे हमें खड़ी लाइन भी दिख रही है। खड़ी लाइन होने के कारण इनकी कभी भी बिज़नेस में जो पैसे के ज़रूरत होती है, रेगुलर जो बिज़नेस काम काज चलाने के लिए जो पैसे की ज़रूरत होती है, वो कभी भी इनकी कमी नहीं होगी, उसकी फ़्लो हमेशा इनके ज़रूर रहेगा। मैं एक बात कह रहा था आपके Palm के एनालिसिस से शुरू से ही पहले कि इनकी सन माउंट को पावरफुल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगी, क्योंकि ये सर्विस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई काम काज कर रहे हैं, जहाँ पे गुडविल ही सब कुछ रहती है। तो इस सन की माउंट को अगर हम लोग देखें तो फ़िश मत ढूँढने जाइएगा, फ़िश चोरों के हाथ में भी होते हैं, फ़िश सिर्फ पैसे देते हैं, गुडविल वगैरह नहीं। गुडविल देने के लिए क्या चीज़ ज़रूरत होती है? सन को पावरफुल बनाने की ज़रूरत होती है। सन को पावरफुल कौन बनाती है? आइदर वहाँ पे कोई ट्रायंगल साइन हो, ट्रायंगल हमेशा उस माउंट की पावर को बढ़ाते हैं, मैं कहता हूँ स्टार साइन बढ़ाता है। तो इस Palm में अगर हम लोग देखेंगे तो एक बहुत ही बड़ा क्लियर हमें ट्रायंगल एकदम साफ साफ दिख रही है। तो इतनी बड़ी अगर ट्रायंगल हो तो उस सन की माउंट की पावर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। यहाँ पे भी ट्रायंगल है जो दिखाती है इनके प्रॉपर्टी भी बहुत सारे हैं। तो ये ट्रायंगल साइन इनकी ये कहती है कि इनके सन माउंट बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इनको बहुत ही ज़्यादा सक्सेस भी मिलेगी और मिल भी रही है और इनके गुडविल भी अच्छी खासी है। यहाँ पे हमें फेम वाली काइट साइन दिख रही है। फेम वाली काइट साइन हो तो इनके नाम भी बहुत दूर दूर तक ज़रूर फैला है, इनके नाम बहुत दूर दूर तक ज़रूर फैला होगा। शायद इनका काम बहुत दूर दूर तक शहरों में जाके भी करना पड़ता है, एक ही शहर में बैठ के ये काम नहीं करते हैं। इनके दूर दूर घूम के बहुत सारे शहरों को, मतलब इतनी बड़ी अगर साइन हो तो लोग तो इंटरनेशनली काम करते हैं। तो इंटरनेशनल काम करने का इनका कितने पास मौका आएगा ये मुझे पता नहीं, लेकिन इंटरनेशनल काम इतनी दूर एरिया तक लेके काम करने की इनमें खासियत है और ये करते हैं। इंटरनेशनली मतलब हमेशा आप जियोग्राफिकल जो बॉर्डर है, पॉलिटिकल बॉर्डर है, उसे मत समझिएगा। अगर कोलकाता में बैठ के कोई गुजरात का काम कर रहे हैं तो उसे इंटरनेशनली समझ लीजिएगा, इतनी दूर तो है। तो उस तरीके का दूर दूर तक जाके इनका काम करने का इंडिकेशन इनके Palm में है। और ये जो साइन है ये सबसे बहुत ही बढ़िया और पावरफुल साइन है इनके Palm में। गुडविल इनके बिजनेस में बहुत ज़्यादा है और ये सनमाउंट देख के मैं इजीली कन्फर्मली कह रहा हूँ कि इनके बिजनेस बहुत ही बेहतरीन चल भी रही है और आगे भी चलेगा। इनके साथ मेरा कुछ भी डिस्कशन नहीं हुआ। इन ये जिनका Palm है ये उनके पास से भी डायरेक्ट पिक्चर नहीं आया। मेरे एक पुराना क्लाइंट है, शायद उनके दोस्त का Palm होगा, उन्होंने ही मुझे ये इमेज भेजा है और मैंने उन्होंने उनके बारे में कुछ बताया भी नहीं, मैंने कुछ पूछा भी नहीं, बस इसने बिज़नेस के बारे में बताया कि क्या बिज़नेस करते हैं और आगे उनका कैसा रहेगा।
तो ये जो मैं कह रहा हूँ, ये सारे के सारे आपको फिट बैठता हुआ दिखेगा बाद में चल के अगर रिपोर्ट आते हैं। अगर सैटर्न माउंट को देखें तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी स्टार साइन है और इस स्टार के साथ यहाँ पे एक क्लियरली फ़िश साइन भी है। तो सैटर्न में अगर स्टार साइन बनती है तो मैं हमेशा कहता हूँ इन लोगों को काम में बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलती है। और सैटर्न में अगर फ़िश साइन बनती है तो वो सिर्फ पैसे देती है। तो पैसे मिलने का जो इंडिकेशन आप लोग ढूंढ रहे थे कि फ़िश नहीं है, फ़िश नहीं है, बहुत सारे लोग सिर्फ यही Palm देखने के लिए आते हैं कि कहाँ पे फ़िश है, किसके Palm में। तो यहाँ पे आप लोगों को फ़िश मिल गई है जो पैसे देती है। और सैटर्न माउंट में फ़िश होगी तो इनको बहुत ज़्यादा पैसे ज़रूर होंगे और ये बहुत ज़्यादा पैसे कमाते भी हैं। जुपिटर माउंट को अगर देखें तो ठीक ठाक हमें दिख रही है, उभरा हुआ है, यहाँ पे थोड़ी उभरी हुई है, लेकिन हमें कोई भी बहुत ज़्यादा डिसेंडिंग लाइन हार्ट लाइन से मिल नहीं रही है। हार्ट लाइन से बहुत ज़्यादा डिसेंडिंग लाइन ऐसे मिल नहीं रही है। ये जो है ये वाली लाइन नहीं लग रही है मुझे, ये मिस्टिक क्रॉस वाली लाइन लग रही है। तो इनके रिलेशनशिप में भी बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम हमें किसी के साथ दिख नहीं रही है। मार्स माउंट को देखें तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ही ज़्यादा चौड़ा है और बहुत ही बड़ा जगह लेके हुए हैं। और यहाँ पर बहुत सारे स्क्वायर साइन आप लोगों को मिल जाएगी। दो मार्स लाइन को साथ साथ ऐसे जुड़ के एक लेडर जैसी फॉर्मेशन बना रही है। और ये जो बहुत सारे स्क्वायर अगर किसी के Palm में किसी लाइन में हो तो उस माउंट की पावर ऐसी ही बढ़ जाती है। तो मार्स माउंट को इतनी ज़्यादा पावरफुल होने के कारण ये फील्ड में वर्क बहुत बेहतरीन तरीके से कर पाएंगे, प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। इनके खुद के भी बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी है, खुद के प्रॉपर्टी है या होने की इंडिकेशन इस Palm में ज़रूर दिख रही है। और भी सारे स्क्वायर साइन हैं, बहुत सारे स्क्वायर साइन हैं इस Palm में। मार्स में अगर हम लोग देखें ड्रॉ करें तो बहुत सारे स्क्वायर साइन के साथ इनके मार्स बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। डिफेंसिव मार्स भी अच्छी खासी डेवलप है, तो डिफेंसिव पावर की क्वालिटी भी इनमें खासियत है। ये बहुत ही ज़्यादा इनको फील्ड वर्क करना पड़ता है। ये Palm ऐसा नहीं है कि ये बैठे बैठे काम करेंगे, इनको बहुत ही ज़्यादा फील्ड वर्क करने की ज़रूरत होती है इसमें अपने काम में। वेनस माउंट देखें ठीक ठाक दिख रही है, बहुत सारे लग्जरी लाइन है, इनकी ज़िंदगी काफ़ी लग्जरी से गुजर रही है, पैसे अच्छे खासे हैं। तो ये लग्जरी लाइन इनको लग्जरी ही देती है, लेजीनेस नहीं देती है। क्योंकि मार्स अगर डेवलप हो, मार्स में अगर पावरफुल साइन मिल जाए और हाथ में अगर आपको बहुत बेहतरीन साइन मिल जाए तो ये लग्जरी लाइन आपको लग्जरी लाइफ ही देती है। और अगर Palm में बहुत ख़राब साइन मिले, इंडिकेशन ख़राब मिले और वेनस में लग्जरी लाइन दिखे तो समझिएगा वो पर्सन लेजी है, इसलिए उनके Palm में ये लग्जरी लाइन आ गई है। खड़ी लाइन भी बहुत सारे हैं जो दिखाती है कि ये जितने मेहनत करते हैं उतनी हिसाब से इनको रिजल्ट भी मिलती है। इनके Palm में और एक बहुत ही बेहतरीन साइन है, मैं सारे लाइन हटा के आप लोगों को दिखाता हूँ।
ये सपोर्टिंग मार्स लाइन एकदम Palm के अंदर तक चली आई। ज़िंदगी भर तक, ज़िंदगी भर तक कभी भी कोई भी मुसीबत इनकी ज़िंदगी में बहुत गहराई से नहीं आएगी, आ ही नहीं सकती। इतनी पावरफुल अगर मार्स लाइन हो, जिसे एंजल लाइन कहते हैं कोई कोई, उसके ऊपर और एक है, तो इतने सारे अगर पावरफुल मार्स लाइन आपके लाइफ लाइन को सपोर्ट देता हुआ जाता है एकदम नीचे तक, तो इन लोगों के कोई भी लाइफ में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो आपका जो एक सवाल है कि आगे चल के बिज़नेस का फ्यूचर कैसी है, बिज़नेस आपका खुद का, आपके मनी का, आपके रिलेटिव का, आपके सभी चीज़ों का ये सेफ गार्ड है, ये मार्स लाइन, ये हमेशा आपके साथ रहेगा और ज़िंदगी भर तक आप कभी भी तकलीफ़ में नहीं आएंगे। छोटी सी तकलीफ़ आएगी, आते आते ही वो चली जाएगी, मतलब आने से पहले ही उसके जाने के चांसेस ज़्यादा हो जाएगी। तकलीफ़ जो होती है ज़िंदगी में इंसान के तो आते हैं ना, वो आपके पास आते आते ही जाने के रास्ता ढूंढेगा, इस तरीके का तकलीफ़ आपके लाइफ में आएगी। तो यही रही आपकी मार्स लाइन। अभी आपकी मून माउंट को देखें तो वहाँ पे भी हम लोगों को अच्छी खासी दिख रही है कि हाँ पावरफुल है। तो ये दिखाती है कि आप में ट्रैवल तो ज़रूर होगी, क्योंकि लाइफ लाइन का एक ब्रांच डायरेक्ट आ रही है मून माउंट पे, फेथ लाइन में मून माउंट से स्टार्ट हो रही है। ये सारी इंडिकेशन यही दिखाती है कि आपके फॉरेन का कनेक्शन है, बहुत दूर दूर तक ट्रैवल का इंडिकेशन आपके Palm में दिख रही है हमें। तो आपके लिए फॉरेन जाना भी होगा और बहुत दूर दूर तक घूमना भी होगा। फॉरेन ट्रैवल आप घूमने के लिए भी जा सकते हैं, काम के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन फॉरेन का टूर आपके Palm में है। मैं बहुत सारे इनके दस बारह पिक्चर Palm में लाया, Palm के लाया हूँ, और एक ये साइन देखने के लिए कि ये है कि नहीं सच में। ये बाद में चल के मुझे पता चला कि हाँ ये मोल ही है जो सम्राट योग देती है। हाँ राइट साइड में होती तो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती, लेकिन लेफ्ट साइड में भी है तो भी अच्छी मानी जाती है। केतु में मोल हो तो इन लोगों को सम्राट जो कहते हैं इसे, और ये लोग सम्राट की तरह ही रहते हैं। खुद ज़िंदगी में कभी ना कभी खुद लड़के दूसरों को मदद लिए बिना ये अपने एक साम्राज्य बनाते हैं और उसके वो महाराज बनते हैं, इसीलिए इसे सम्राट जो कहते हैं। खुद के एक साम्राज्य बनाते हैं। ये इनका बिजनेस का इन्होंने बनाया है, आगे भी बहुत ज़्यादा डेवलप होगी, उसकी इंडिकेशन हम लोग बाद में ढूंढेंगे। तो ऐसे इनका बिजनेस होगा कि ये वहाँ का राजा जैसे बनेंगे, सम्राट बनेंगे अपने बिजनेस का, अपने एक एरिया रहेगा ज़िंदगी का, चाहे वो लीडरशिप में रहे, बिजनेस में रहे, जॉब में रहे, कहीं पे भी रहे, लेकिन खुद का ये एक साम्राज्य बनाते हैं और उसका वो राजा होते हैं, इसीलिए इसे सम्राट योग कहते हैं। ये योग अगर राइट साइड में हो राइट साइड में अगर इस तरह का मोल हो, एक बड़ी सी काली इस तरह का मोल हो, तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव रहती है और सबसे ज़्यादा पावरफुल होती है। लेफ्ट साइड में हो तो उसकी पावर थोड़ी कम हो जाती है। और जो मैं कहा कि सम्राट बनते हैं, उस साम्राज्य का जो परिधि है वो थोड़ी छोटी होती है, अगर लेफ्ट साइड में इतनी छोटी हो जाए तो। तो यही रही इस पाम की जो माउंट वगैरह थी उसकी एनालिसिस। अभी एक बार हम लोग मेन लाइन के ऊपर चलते हैं। हार्ट लाइन को देखें तो हार्ट लाइन ठीक ठाक दिख रही है हमें, और यहाँ पे एक ओवरलैपिंग है, ये दिखाती है कि आपकी ब्लड प्रेशर में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लड या वाटर रिलेटेड डिजीज़ आपके शरीर में होने के चांसेस है। लेकिन बहुत ज़्यादा घबराइएगा मत, क्योंकि आपकी लाइफ लाइन से जुड़ी हुई मार्स लाइन आपकी लाइफ लॉन्ग सपोर्ट कर रही है। लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको डॉक्टर से ज़रूर सलाह मशवरा कीजिएगा। कोई बीमारी रहना ठीक बात नहीं है, उसे क्योर कर लीजिएगा। थोड़ी बहुत फॉलन लाइन है हार्ट लाइन से, तो थोड़ी बहुत हार्ट ब्रेकिंग हुई होगी ज़रूर इनकी यंग एज में। अभी तो 45 ईयर्स एज है अभी, और उसके बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है। दो से ज़्यादा मैरिज लाइन हमें यहीं से दिख रही है, तो मल्टीपल रिलेशनशिप इंडिकेशन आपके Palm में दिख रही है। ये और एक साइन थी, और यहाँ पे हम लोगों को हार्ट ब्रेकिंग की थोड़ी बहुत साइन भी हमें दिख रही है। तो ये इसको छोड़ते हैं, अभी चलते हैं माइंड लाइन के ऊपर। माइंड लाइन को अगर हम लोग देखें तो लाइफ लाइन से जुड़ के चली आ रही है और ये बहुत ही लंबी है। तो इतनी ज़्यादा लंबी माइंड लाइन होने के कारण ये जो खुद ये बिजनेस किया है बॉइलिंग जो मेंटेनेंस का, यही बिजनेस है हमेशा करेंगे, ये कभी भी चेंज नहीं करेगा। ये बिजनेस इनके लिए अच्छी है और जितने दिनों तक ये करेंगे, माइंड लाइन लंबी हो तो इनको उतनी ही ज़्यादा सक्सेस मिलेगी। जितने लॉन्ग आप अपने बिजनेस में रहेंगे, एक ही काम में रहेंगे, उसी में आपको सक्सेस मिलेगी। देखिएगा, मैंने एक बात कह रहा हूँ आपको, आप जब बिजनेस शुरू किए थे पहले, आपको अचानक से सक्सेस नहीं मिली थी, आपको थोड़ी बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी थी कुछ साल के। उस स्ट्रगल के बाद ही आपको सक्सेस हुआ। सक्सेस मिलने के बाद कभी भी आपको पीछे मुड़ने के, मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी। सक्सेस आता ही गया और बढ़ता ही गया। यही रहती है एक बड़े माइंड लाइन की जो इंडिकेशन। एक बार आपको सक्सेस मिलने लगती है तो सक्सेस दिन ब दिन बढ़ती ही जाती है, घटती नहीं है। उसके ऊपर एक सबसे बढ़िया जो साइन रहती है एक Palm में मल्टी बिलियनियर बनने की, वो होती है राहु लाइन से बनी हुई, राहु लाइन, फेथ लाइन और माइंड लाइन से बनी हुई ये सबसे बड़ी स्टार, जिसके Palm में एकदम क्लियर हमें दिख रही है। इतनी बड़ी स्टार कोई फेल नहीं हुआ आज तक, मैंने जितने Palm देखे हैं कोई भी फेल नहीं हुआ, चाहे Palm में और कोई साइन हो या ना हो, ये मल्टी मिलियनियर बनते ही है। और ऐसे Palm में अगर इस तरीके का इतनी बड़ी स्टार बने, स्टार का साइज़ भी देख लीजिए कितनी बड़ी है, स्टार का साइज़ देख के ये मल्टी बिलियनियर का Palm बोलने में मुझे कुछ भी झिझकपन नहीं हो रही है। ये प्योरली एक मल्टी बिलियनियर का Palm है, पैसे बहुत ही ज़्यादा है इस Palm में।
एक तो ये साइन सैटर्न में बनने वाली फ़िश, सैटर्न में बनने वाली स्टार, सन में बनने वाली ये ट्राइडेंट, ये ट्रायंगल, और यहाँ पे बनने वाली ये फेम वाली काइट साइन। इतने सारे अगर लकी साइन हो तो इंसान बहुत ही ज़्यादा सक्सेस करते हैं। ऊपर से ये कलर, थंब, इंडेक्स फिंगर, तो सब कुछ मिला के समझिएगा कि ये Palm कितनी ज़्यादा पावरफुल है। अभी हम लोग थोड़ी एक बार एज वाइज कैलकुलेशन कर लेते हैं कि कब कब क्या क्या होने वाली है या हो चुकी है इनकी ज़िंदगी में। तो अगर हम लोग इसकी एक मिनट में एज गलत ना हो जाए, एज जो मैं कैलकुलेशन करूँगा ना इस Palm में एक दो साल इधर उधर हो सकती है, क्योंकि मैं किसी भी तरह से इस पॉइंट से लेके यहाँ पे ड्रॉ कर, कर नहीं पा रहा हूँ, हो नहीं रही है। Palm की पैटर्न ही कुछ ऐसी है। ये अगर फिजिकल में आते तो एग्जैक्टली एज कैलकुलेशन किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे मुझे नहीं लगती है मैं एग्जैक्टली एकदम एक्यूरेट बता पाऊँगा इस Palm में। एक दो साल इधर उधर ज़रूर होगी। इस Palm में देखिए करीब करीब थर्टी फोर के करीब, थर्टी फोर, थर्टी फाइव के करीब आपको लाइफ लाइन में ओवरलैप मिलती हुई दिखेगी। और ओवरलैप किस तरह से है, अंदर की तरफ है। तो थर्टी फोर, थर्टी फाइव के उस एज पीरियड के करीब एक दो साल इधर उधर हो सकती है, हो जाए तो कुछ गलत ना माने। लेकिन यहाँ पे इनकी लाइफ में बहुत बड़ी चेंजेस हुई थी, और वो चेंजेस पॉजिटिव थी या नेगेटिव थी? पॉजिटिव, क्योंकि लाइफ लाइन अंदर से ओवरलैप है। अंदर से ओवरलैप होती हुई ये लाइफ लाइन उस एज पीरियड में इनके लाइफ में बहुत कुछ चेंजेस दे गई और उनके लिए वो बेहतर ही थी। और चेंजेस के बाद ही इनको बहुत ही ज़्यादा एक बड़ी सक्सेस मिली, क्योंकि ये जो लाइन है ये इस तरह से एक लाइन भी ऊपर, असेंडिंग लाइन भी ऊपर डाल रही थी। उसके बाद करीब करीब forty, forty one, forty two उस एज के करीब एक और एक असेंडिंग लाइन थी, और उस असेंडिंग लाइन उस टाइम पीरियड में भी फोर्टी वन, फोर्टी टू में भी इनको बहुत ज़्यादा सक्सेस दिया। और देने के बाद ही इनकी तबीयत में थोड़ी खराबी हुई, क्योंकि यहाँ पे लाइन थोड़ी डिस्टर्बेंस दिख रही है। उसी एज के करीब इनके तबीयत में भी थोड़ी प्रॉब्लम होने के चांसेस हमें दिख रही है, थोड़ी ही होगी क्योंकि मार्स लाइन का सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, पावरफुल है, तो थोड़ी इंडिकेशन हमें लाइफ लाइन से वहाँ पे प्रॉब्लम दिख रही है। उसके बाद करीब करीब ये एज है जहाँ से एक छोटी सी लाइन वेनस माउंट से आके लाइफ लाइन को काट के ऊपर की तरफ जा रही है। ऐसी अगर लाइन आपको दिखे तो इसे राहु लाइन मानने की गलती मत कीजिए। राहु लाइन इस तरह से जाती है, इस तरह से जाती हुई वेनस से अगर लाइफ लाइन से जाए तो इसको असेंडिंग लाइन की तरह ही ट्रीट कीजिए। इसी एज के करीब 45, 46 में इनकी एक बहुत और एक तरक्की होने वाली है।
हो चुकी होगी या फिर होने वाली है, क्योंकि मैं कह पहले ही कह चुका हूँ एक दो एक डेढ़ साल इधर उधर हो सकती है इनके लाइफ लाइन से एज कैलकुलेशन में। तो ये करंट एज में इनको आइदर सक्सेस दे रही है या मिल चुकी है या फिर मिलने वाली है। एक डेढ़ साल के अंदर ही इनको सक्सेस ज़रूर मिलेगा अगर नहीं मिला। अगर मिल चुका है तो कंफर्मेशन हम लोगों को मिल जाएगी। और पोस्ट तो मैं नहीं कर पा रहा हूँ कम्युनिटी सेक्शन में, मुझे पता नहीं क्यों मैं पिक्चर अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, हर वक्त ई रोड दिखा रही है, चार पाँच दिनों से ऐसे हो रहे हैं, तो मैं पास्ट रीडिंग भी आप लोगों को दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो ये एक सक्सेस इनके अभी मिलने वाली है। अगर फेथ लाइन का हम लोग एनालिसिस करते हैं तो 42 के करीब यहाँ से फेथ लाइन हमें ठीक ठाक ही दिख रही है। 45 ईयर्स एज इनके हैं, तो करीब करीब यहाँ पे एक मिनट मैं हटा देता हूँ थोड़ा, तो 35 से कैलकुलेशन करें, अगर 35 को अगर हम लोग देखें फेथ लाइन तो ये करीब उस एज पीरियड में थोड़ी हल्की सी थी जो करीब करीब इनकी चल रही थी 40 42 तक, 40 42 तक उस एज पीरियड में थोड़ी बहुत उस एज पीरियड तक फेथ लाइन थोड़ी हल्की थी। उसके बाद देखिए फेथ लाइन धीरे धीरे, एक बारी में नहीं, ऐसा नहीं कि अचानक से चेंज हो गया, धीरे धीरे फेथ लाइन में पावर आ रही है और फेथ लाइन और गहरा गहरा होता जा रहा है। तो अभी से देख लीजिए 42 के बाद आपके बिजनेस थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की करके और ज़्यादा अच्छी हो रही है और ये कंटिन्यू रहेगा। उसके बाद क्यों कंटिन्यू रहेगा, एक तो आपकी स्टार साइन शुरू हो रही है यहाँ पे, स्टार का जो लेंथ है इसी एज के पीरियड करीब करीब हो जाएगी आपकी, आ, आगे चल के ये स्टार साइन भी उसको आपको मदद करेगी। ऊपर से इस लाइन के अगर पैटर्न को देखें तो लाइन धीरे धीरे गहरा होता जा रहा है यहाँ से पार्ट से करीब करीब, तो करीब करीब 50 के बाद आपकी ज़िंदगी में बिजनेस और अच्छी चलेगी और भी बेहतरीन तरीके से चलेगी और बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल देगी आपको। तो आपको और ज़्यादा कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, आपकी बिज़नेस दिन ब दिन बढ़ता ही जाएगा, ठीक ठाक चलेगा। एक तो आपकी इतनी बड़ी माइंड लाइन है वो दिखा रही है कि जितनी दिनों तक आप काम करेंगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। फिफ्थ लाइन भी उसे सपोर्ट करने के साथ साथ ये गहराई धीरे धीरे होती जा रही है। ऊपर चल के फिफ्थ लाइन में आपकी स्टार फॉर्मेशन है, फिश है, सन में आपकी ये ट्रायंगल है और ये फेम वाली काइट साइन है और Palm की कलर भी बेहतरीन है और भी बहुत सारे लकी साइन इस Palm में है, क्वालिटी भी आप में शानदार है। तो कुछ भी मैं ओड़ी करने के लिए आपके लिए Palm में कुछ नहीं है कि मैं आपको बताऊं कि इस Palm में थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम है या बस छोटी उंगली आपकी थोड़ी छोटी है तो आपको वो प्रैक्टिस करना है कि हमेशा जब भी बात करने के लिए नए लोगों से जाए, अगर उसमें आपको प्रॉब्लम दिखे तो यहाँ पे एक जो इमरेंट होती है, शायद आप पहन भी पहना भी हुआ है, यहाँ पे अंगूठी दिख रही है, वो स्टोन पहनिएगा, उसमें आपको थोड़ी बहुत मदद ज़रूर मिलेगी। तो यही रही इस Palm की एनालिसिस।
आगे एक नया Palm लेके बहुत जल्द आएंगे। शुक्रिया आप लोगों को मेरा चैनल देखने के लिए। अगर आप खुद का Palm के एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मेरा whatsup नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उसे देख के कॉल कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया आप लोगों का।